दोस्तों, बात होगी film Milaap के गीतों के बारे में। film Milaap रिलीज़ हुई थी 1972 में। फिल्म को डायरेक्ट किया था B.R.Ishara जी ने। फिल्म के गाने लिखे थे Naksh layllpuri जी ने और फिल्म का जो म्यूज़िक था वो था Brij Bhushan जी का। इस फिल्म में टोटल 4 गाने थे, जिसमें 2 गाने गाए थे asha bhosle जी ने, एक गाया था मोहम्मद रफ़ी साहब ने और एक गाने को अपनी आवाज़ से सजाया था mukesh साहब ने। Naksh layllpuri जी ने चारों ही गीत बहुत लाजवाब लिखे थे और 2 गाने जो asha bhosle जी के थे वो पहले ही रिकॉर्ड हो चुके थे। उसके बाद तीसरे गाने की बात आई जो कि मोहम्मद रफ़ी साहब ने गाया था। गाने के बोल थे, kahin aisa na ho tum ajnabi rahon me खो जाओ। ये गाना मोहम्मद रफ़ी साहब ने गाया था। उसके बाद जो दूसरा गाना था जो mukesh ji की आवाज़ में था, kai sadiyon se kai janmon se तेरे प्यार को तरसे मेरा मन, ये गाना बहुत फेमस हुआ था। ये गाना भी रफ़ी साहब को ही मिलता अगर B.R.Ishara जी का फ़ोन नहीं आया होता, क्योंकि Shatrughan Sinha पर रफ़ी साहब की आवाज़ बहुत सूट करती थी। तो जब मोहम्मद रफ़ी साहब ये गाना रिकॉर्ड कर रहे थे, जब इस गाने की रिकॉर्डिंग चल रही थी, kahin aisa na ho tum ajnabi rahon me खो जाओ, ये गाना जब रिकॉर्ड हो गया उसके बाद Naksh layllpuri जी के पास B.R.Ishara जी का फ़ोन आया, क्योंकि वो फिल्म के director थे और वो उस टाइम रिकॉर्डिंग हॉल में मौजूद नहीं थे, कहीं फिल्म की शूटिंग में बिजी थे, यानी film Milaap की शूटिंग ही कर रहे थे। तब B.R.Ishara जी ने Naksh layllpuri जी से कहा कि एक गाना तो रफ़ी साहब की आवाज़ में रिकॉर्ड हो गया है और मैं चाहता हूं कि दूसरा गाना किसी और सिंगर की आवाज़ में रिकॉर्ड किया जाए, क्योंकि इस film Milaap में Shatrughan Sinha के 2 रोल हैं, यानी कि उनके 2 रूप हैं, एक रूप किसी और तरह से है और दूसरा रूप कुछ और है। तो एक रूप के लिए तो रफ़ी साहब की आवाज़ में गाना रिकॉर्ड हो गया है, अब जो दूसरा रूप है उस रूप के लिए मैं चाहता हूं कि आप mukesh ji से एक गीत गवा लीजिए। इस बात पर Naksh layllpuri जी एग्री हो गए, बोले कि ठीक है, जैसा आप चाहें। तब ये गाना रिकॉर्ड होने के बाद Naksh layllpuri जी ने mukesh ji को फ़ोन किया और उन्होंने पहले ये चेक किया कि कौन सी लैब में ये गाना रिकॉर्ड हो सकता है। तब mukesh ji को फ़ोन करके बॉम्बे लैब में बुलाया गया, लेकिन उन दिनों mukesh हार्ट अटैक से उभरे थे, उनकी तबीयत बहुत ठीक नहीं थी। तब इस गाने को kai sadiyon se kai janmon se तेरे प्यार को तरसे मेरा मन, और तब इस गाने को mukesh ji की आवाज़ में टुकड़ों में रिकॉर्ड करवाया गया, पूरे गाने को एक साथ नहीं।
इस तरह से एक गाना मिला रफ़ी साहब को और दूसरा गाना मिला mukesh ji को। फिल्म की रिलीज़ के बाद ही ये गाना जो mukesh ji ने गाया था काफ़ी हिट साबित हुआ था और ये गाना फिल्म में अक्सर प्ले होता भी रहता है। लेकिन जो रफ़ी साहब ने गाया गाना वो भी काफ़ी अच्छा था। तो इस तरह से ये दो गाने अपने अंजाम तक पहुँचे। हो सकता है ये गाना रफ़ी साहब को भी मिल जाता, लेकिन जो होता है अच्छे के लिए होता है, हमें इसी पर बिलीव करना चाहिए। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए। यही था आज के रूहानी किस्सों में।